अब्लाव। जी नमस्कार। नमस्कार। जी। ती अन्मूने आपने बोल रहा हूं। जी में रहों रहों। जी में राहूर रही हैं बोल रहा थे हुआ है। जी। करेले का जून्स भी पीता हुँ तो भी मेरे को पेट की प्रोब्लम थी कि मैंने आपका वीडियो देखा एक मेहना पहले से देख रहा हूं तब से डाइट चालू कर दी है ठीक है आज कल एक मेहना हो जायोगा त्मी तारीकों ठीक है हुआ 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 है तो एक महनेक जायट में आपको क्या डिफरेंस भी तो सर बहुत है अगया पेट फूलता था गैस बनती थी वो नहीं बन रही है गैस भी नहीं बन रही है और चेड भी नहीं फूल रहा है अब जादिक आपका भी कभाया मट्मी काफनी कभी बनता था असा दाइक वाकि भाकी बोट रहात मिलिले ठीक है अई बैक है अर उसका तेंसे बार इनिम दिखाता है प्रेकर आपको अब तो दिक्कत तो खेंद नहीं आ रही है मार में वही सोच रोपे दानी कि प्रेसर क्यों नहीं बनता है प्रेसर भी बनेगा भी नहीं तो जो आप ले रहे हैं उसे बात यह नहीं नहीं है जो आप ले रहे हैं उसे बात नहीं तो अनिमा करनो एक दिंश्टोड़कर पार एक अनिमा करी रहे है वास्टर भी पूछना तो में को और उसमें कुछ और कुछ होगा तो आप बता है कि आने के गरी जूसमें और कुछ ग्रेश देखिए अभी प्रेशर जो है बनेगा भी नहीं ठीक है अभी इसमें जो है तुरह टाइम लगेगा इसको आप एक दिन छोड़के अनीमा कीजिए अनीमा करके अपना प्रेट जिए इसको साफ रख लिए प्रेशर खुद इसे बनने में टाइम लगता है कि आपको कफी पहले ताइम से है आपको यह समस्या साथ आट महना होगा है अच्छा है आप देड़े बीज़े आपकी सर यह को एक महीने में बहुत आने की पेट मैं बहुत अराम मुला उपकेट सूजना वो सब बंढ हो गया भी डाइट काही होता है इसमें यह जो जो पेट फूलता खाए ठीक है और जो भी दिक्कते आप बतारें ने लाव क्या दिक्कत होती है अगर दर्द तो खैर में को नह तो आप जो आपने अभी चेंजेस किया एक महिने में उसी की वज़े से रिवक आया है और यह भी ठीक हो जाएगा आप यह पूरी तरह से ठीक हो जाएगा लेकिन अभी प्रेसर जो आप बता रहे हैं प्रेसर वाली समस्या वो अभी रहेगा वो तौल होले में एक प्ड़ा अब लंबा टाइम रहता है पांची नहीं और क्या भूक है भूख भूगी बिल्के लगए तो खेर वो तो लगने लगेगी आज नी कर दो चालू मैं रखी रहों डाइट तो में करूं गई हूं पूर लगेगा अभी ताइम लगे यह इसमें भी ताइम लगे यह इसमें त्रीक है सबया जिए ठीक है ठीक है सब्डने बाद का गारी झाल झाल